हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों को इस चैनल पे दोबारा स्वागत है। ये हिस्ट्री का डिस्कशन है और हम लोग MODERN HISTORY का डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें आज का टॉपिक है गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय। तो चलिए टॉपिक को कवर करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पे आपको विचार करना है। दो स्टेटमेंट है। पहला है रॉबर्ट क्लाइव बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे, तो ये सही नहीं है। दूसरा है विलियम बेंटिंक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे, तो ये सही है, यानी बी ऑप्शन आपका सही है। देखिए रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत ब्रिटिश संसद के द्वारा बंगाल में पहली बार कॉलेजिस सरकार की व्यवस्था की गई। इस सरकार में एक अध्यक्ष और चार सदस्यों का प्रावधान किया गया। अध्यक्ष को गवर्नर जनरल का पदनाम दिया गया। वारेन हेस्टिंग्स को 1774 ईस्वी में बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया। 1833 के चार्टर एक्ट के तहत भारतीय प्रशासन को जो है पूर्णतः केंद्रीकृत करने का प्रयास किया गया और इस एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर जनरल को जो है भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। 1833 में लॉर्ड विलियम बेंटिंक को भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया। क्वेश्चन नंबर 2 है, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे कौन थे? तो वारेन हेस्टिंग्स थे। इसका बी ऑप्शन सही है। देख लेते हैं। देखिए भारत का प्रथम governor general Lord William Bentinck थे, किंतु यह विकल्प में नहीं है, तो बी आपका उत्तर सही होगा। वारेन हेस्टिंग्स बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल था 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत। अपने प्रशासनिक सुधार के अंतर्गत हेस्टिंग्स ने सर्वप्रथम 1772 में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के आदेशानुसार बंगाल में द्वैध शासन की समाप्ति की घोषणा की और सरकारी खजानों का स्थानांतरण मुर्शिदाबाद से कलकत्ता कर दिया। वारेन हेस्टिंग्स का विचार था कि समस्त भूमि जो है शासक की है। राजस्व सुधार को व्यवस्थित करने के लिए उसने परीक्षण और अशुद्धि के नियम को जो है अपनाया। याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 3 में पूछा गया निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है, तो जो रॉन्ग स्टेटमेंट है आपको टिक करने हैं। पहला है जन प्रशासन की नींव वारेन हेस्टिंग्स द्वारा मजबूती से रखी गई, जिस पर ऊपरी संरचना कॉर्नवालिस ने की। दूसरा स्टेटमेंट है ईस्ट इंडिया कंपनी की असैनिक और सैनिक सुधार करने का जो श्रेय है वो क्लाइव को था। और सी है लॉर्ड विलियम बेंटिंक सबसे बड़े ब्रिटिश शासकों में से एक था, क्योंकि उसने भारत में ब्रिटिश साम्राज्य को संग्रहित किया। और डी स्टेटमेंट है लॉर्ड डलहौजी ने द्युति के सिद्धांत के आधार पर जो है ब्रिटिश साम्राज्य में समृद्ध क्षेत्र जोड़े थे। तो देखिए इसमें सी ऑप्शन सही है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक सबसे बड़े ब्रिटिश शासकों में से एक था, क्योंकि उसने भारत में ब्रिटिश साम्राज्य को संग्रहित किया।
इसके बारे में भी देख लेते हैं। क्लाइव के समय असैनिक और सैनिक दोनों सुधार हुए। असैनिक सुधारों के अंतर्गत क्लाइव ने उपहार लेने बंद करा दिया, निजी व्यापार भी बंद हो गया। अपने आंतरिक कर देना जो है उसने क्या किया, आंतरिक कर देना अनिवार्य कर दिया। सैनिक सुधारों के अंतर्गत क्लाइव ने आज्ञा दी कि दोहरा भत्ता जो है बंद कर दिया जाए और जनवरी सत्रह सौ छियासठ से यह भत्ता केवल उन सैनिकों को ही मिलता था जो बंगाल और बिहार की सीमा से बाहर कार्य करते थे। जन प्रशासन की नींव वारेन हेस्टिंग्स द्वारा जो है मजबूती से रखी गई थी, जिस पर ऊपरी संरचना कॉर्नवालिस ने तैयार की। कॉर्नवालिस के समय में न्यायिक सुधारों, फौजदारी कानूनों में सुधार, पुलिस सुधार, कर संबंधी सुधार और व्यापारिक सुधारों से जन प्रशासन की नींव पड़ी थी। विलियम बेंटिंक के समय में जो है इसके शासनकाल के सात वर्षों में जो है पुरानी निरंतर युद्धों तथा संयोजन की नीति को जो है तितांजलि दे दी गई। भारत के इतिहास में बेंटिंक का नाम सामाजिक और प्रशासनिक सुधारों के कारण स्मरण किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, अच्छा इसमें और दो पॉइंट है। लॉर्ड डलहौजी का समय जो है आप देख सकते हैं 1848 से 56 है। व्यापक सिद्धांत के अंतर्गत 1848 में सतारा, अठारह सौ उनचास में जैतपुर और संबलपुर, 1850 में बघाट, अठारह सौ बावन में उदयपुर और अठारह सौ तिरपन में झांसी, अठारह सौ चौवन में नागपुर का विलय कर लिया। अठारह सौ छप्पन में डलहौजी ने अवध का विलय कुप्रशासन के बहाने से किया था। तो याद रखिएगा जो व्यापक के सिद्धांत है किसने दिया था, ये इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर चार है, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? तो वो था Lord Warren Hastings. B option सही है। पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय बंगाल के governor general Lord Warren Hastings थे। पांच नंबर क्वेश्चन है, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है किससे है? तो वारेन हेस्टिंग्स से। और इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए सुरक्षा प्रकोष्ठ या घेरे के नीति से वारेन हेस्टिंग्स तथा वेलेजली संबंधित थे। वारेन हेस्टिंग्स ने मैसूर और मराठों के साथ युद्ध, अन्य भारतीय रियासतों के साथ बराबरी का पदवी प्राप्त करने की भावना से जो है किया। इस समय कंपनी ने अपने राज के चारों ओर मध्य राज यानी बफर स्टेट बनाने का प्रयत्न किया। उद्देश्य था केवल अपने राज की रक्षा करना, अथवा हम ये भी कह सकते हैं कि अपने पड़ोसी राज्यों की सीमाओं की रक्षा करे ताकि अपनी सीमाएं सुरक्षित रहे। यह उस समय मुख्यतः अफगान और मराठों से था।
मतलब इस समय जो आ, उस समय जो ये भय था किसके लिए था? जो घेरे की नीति थी, बफर बफर स्टेट बनाने की जो नीति थी, अफगानों और मराठों से था। इसीलिए कंपनी ने अवध की जो रक्षा है इसकी व्यवस्था के कार्य को इस सतर्क मतलब शर्त पे संभाला कि अवध का नवाब उस व्यय का बोझ उठाए और इस प्रकार अवध की रक्षा ही बंगाल की रक्षा थी। वेलेजली के आने से कंपनी के भारतीय रियासतों के साथ संबंधों में परिवर्तन आया। वेलेजली का उद्देश्य भारतीय रियासतों को अपनी रक्षार्थ कंपनी पर निर्भर करने पर बाध्य करना था। उसने भारतीय रियासतों को अंग्रेजी राजनीतिक शक्ति के और सैनिक सुरक्षा के घेरे में लाने का प्रयत्न किया। रियासतों के प्रति जो है प्रमुख ब्रिटिश नीतियां जो है निम्नलिखित है, देख सकते हैं। पहला है कंपनी का भारतीय रियासतों से समानता के लिए संघर्ष, दूसरा सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति या घेरे की नीति, तीसरा है अधीनस्थ पार्थक्य की नीति, तीसरा अधीनस्थ संघ की नीति और पांचवा है बराबर के संघ की नीति। क्वेश्चन नंबर सिक्स है रिंग फेंस नीति का जो संबंध है इनमें से किसके साथ है? तो देखिए ए है ए हेनरी लॉरेंस, बी है डलहौजी, सी है आ, आपका वारेन हेस्टिंग्स और डी है लॉर्ड क्लाइव। तो देखिए सी ऑप्शन सही है। सात नंबर क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली को समाप्त किया? तो वारेन हेस्टिंग्स, सी ऑप्शन सही है। इसके बारे में देख लेते हैं। वारेन हेस्टिंग्स का जो कार्यकाल है 1772 में, इनके कार्यकाल में यानी वारेन हेस्टिंग्स के जो कार्यकाल है 1772, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर दोहरी शासन प्रणाली को समाप्त करने का निर्णय लिया। कलकत्ता परिषद एवं उसके प्रधान को आज्ञा दी गई कि वे स्वयं दीवान बने और बंगाल, बिहार, उड़ीसा के प्रबंध को अपने हाथ में ले ले। वारेन हेस्टिंग्स ने दोनों उप दीवानों मुहम्मद रजा खां, ठीक है, और राजा सेताब राय के पदच्युत कर दिया। द्वैध शासन जिसकी शुरुआत बंगाल में क्लाइव के समय में 1765 से मानी जाती है, इसके अंतर्गत कंपनी दीवानी और निजामत के कार्यों का निष्पादन भारतीयों के मध्य से करती थी, लेकिन वास्तविक शक्ति कंपनी के पास होती थी। क्लाइव समझता था कि समस्त शक्ति कंपनी के पास है तथा नवाब के पास सत्ता की केवल छाया ही है। उसने प्रवर समिति को लिखा था, यह नाम, यह छाया आवश्यक है तथा हमें इसको स्वीकार करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आठ, किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का जो है मुकदमा चलाया गया था? तो वारेन हेस्टिंग्स, ए ऑप्शन सही है। वारेन हेस्टिंग्स के अन्यायपूर्ण तथा निरंकुश कार्यों के कारण उस पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया, जो 1788 से 1795 तक चलता रहा। ब्रिटिश संसद ने उसकी सेवा को देखते हुए उसे जो है माफ कर दिया था। यह भी कहा गया कि वारेन हेस्टिंग्स ने यह सब कुछ साम्राज्य के हित के लिए किया, न कि अपने लिए।
वारेन हेस्टिंग्स पर लगे महाभियोग के बारे में विद्वानों के मत भिन्न है, किंतु वी ए स्मिथ का निर्णय अधिक जो है मान्य है। वह लिखते हैं कि उसके थोड़े से दोष, जहां तक वे वास्तव में दोष थे, उस राजनीतिज्ञ के दोष थे जिस पर सहसा ही संकट आ पड़ा हो, जिस पर इतनी कठिन उलझने आ पड़ी हो, कभी-कभी मानवीय समझ में भूल चूक जो है हो जानी आवश्यक ही थी। तो इस तरह से ये जो वी ए स्मिथ हैं, इनका निर्णय था, इनका जो आ, कहने का मतलब जो इन्होंने इसके बारे में लिखा था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है नाइन नंबर, निम्नलिखित में से किस पर ब्रिटिश संसद में महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? तो सेम क्वेश्चन है, सी ऑप्शन वारेन हेस्टिंग्स। दस नंबर क्वेश्चन है, भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने की? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस। इसके बारे में देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है। देखिए, भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना लॉर्ड कॉर्नवालिस ने की थी। अपने सर्वप्रथम अपने न्यायिक सुधारों के अंतर्गत कॉर्नवालिस ने जिले के जिले की समस्त शक्ति कलेक्टर के हाथों में केंद्रित कर दी। सत्रह सौ सत्तासी में जिले के प्रभारी कलेक्टरों को दीवानी अदालतों के दीवानी न्यायाधीश भी नियुक्त कर दिए गए। इसके अतिरिक्त इन्हें फौजदारी शक्तियां, सीमित मामलों में फौजदारी न्याय करने का अधिकार दे दिया गया। सत्रह सौ नब्बे बानवे के बीच भारतीय न्यायाधीशों से युक्त जिला फौजदारी अदालतों को समाप्त कर उसके स्थान पे चार भ्रमण करने वाले न्यायालय, तीन बंगाल के लिए और एक बिहार के लिए नियुक्त किया गया। इन अदालतों की अध्यक्षता यूरोपीय व्यक्ति द्वारा और भारतीय काजी एवं मुफ्ती के जो है सहयोग से की जाती थी। कॉर्नवालिस ने कानून की विशिष्टता का नियम जो इससे पूर्व नहीं था भारत में लागू किया। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने अपने न्यायिक सुधार को सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी तक अंतिम रूप देकर उन्हें कॉर्नवालिस संहिता के रूप में प्रस्तुत किया। यह सुधार प्रसिद्ध सिद्धांत शक्तियों के पृथक्करण पर आधारित था। उसने कर और न्याय प्रशासन को जो है पृथक कर दिया। कलेक्टर की न्यायिक और फौजदारी शक्तियां ले ली गई, उसके पास केवल कर संबंधी शक्तियां ही रह गई। जिला दीवानी न्यायालयों में कार्य के लिए नए अधिकारियों की एक श्रेणी बनाई गई। जिला न्यायाधीशों को फौजदारी तथा पुलिस के कार्य भी दिए गए। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने भारत की प्रसंविदाबद्ध सिविल सेवा, ठीक है, का सृजन किया जो कालांतर में भारतीय सिविल सेवा के नाम से जानी गई? तो देखिए, ए है वारेन हेस्टिंग्स, बी है वेलेजली, तो इनमें से आप बताइए कौन होगा? तो कोई नहीं होगा, ए बी में नहीं होगा, सी ऑप्शन आपका सही है, कॉर्नवालिस इसमें सही आंसर है। इसके बारे में जो है डिस्कस कर लेते हैं।
भारत की प्रसंविदाबद्ध सिविल सेवा या लोक सेवा का सृजन जो है कॉर्नवालिस द्वारा किया गया। बंगाल का गवर्नर जनरल बनने के बाद कॉर्नवालिस ने प्रशासन को पुनर्गठित किया, राजस्व बोर्ड को भंग कर उसके इसके संबंध में नए नियम बनाए, कंपनी के अधिकारियों के व्यक्तिगत व्यापार के संबंध में भी नए नियम बनाए। उसने कॉर्नवालिस कोड के माध्यम से दीवानी तथा न्यायिक क्षेत्र में स्पष्ट विभाजन किया, जिसने आगे चलकर भारतीय सिविल सेवा का रूप लिया। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारा है बारह, भारतीय सिविल सेवा का प्रवर्तन जो है किया गया किनके द्वारा, किनके शासनकाल में? तो कॉर्नवालिस के मतलब शासनकाल में। और तेरह है, लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहां पर स्थित है? तो ये गाजीपुर में है। इसके बारे में दो चार लाइन देख लेते हैं। लॉर्ड कॉर्नवालिस आप देख सकते हैं सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे एवं तीस जुलाई अठारह सौ पांच से पांच अक्टूबर अठारह सौ पांच तक बंगाल का गवर्नर जनरल रहा। इसे भारत में इस्तिमरारी अथवा अस्थायी बंदोबस्त, न्यायिक संहिता और भारतीय लोक सेवा के प्रवर्तन के रूप में जाना जाता है। इसकी मृत्यु 5 अक्टूबर 1805 को गाजीपुर यानी उत्तर प्रदेश में हुई। यहीं पर इसकी जो है कब्र स्थित है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, 1802 की बसीन की संधि पर हस्ताक्षर किनके मध्य हुई थी? तो बताइए, तो अंग्रेज और बाजीराव सेकंड के मध्य। चौदह का बी ऑप्शन सही है। देखिए बसीन की जो संधि है दिसंबर 1802 में पेशवा बाजीराव द्वितीय और अंग्रेजों के मध्य हुई थी। इस सहायक संधि के तहत बाजीराव द्वितीय ने अंग्रेजों की संरक्षकता स्वीकार कर ली। इस संधि की शर्तों के अनुसार अंग्रेजों ने पेशवा को पुनः पूना में जो है पुनः स्थापित करने के साथ लगभग साठ हजार सैनिक पेशवा की सुरक्षा हेतु उसके राज में रखने का वायदा किया, जबकि इसके बदले में पेशवा ने अंग्रेजों को 26 लाख रुपए वार्षिक आय वाले क्षेत्र प्रदान करने पर सहमति जताई। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन था? तो पेशवा बाजीराव सेकंड था। लॉर्ड वेलेजली, इनका समय जो है चौदह सौ अंठानवे से अठारह सौ पांच है। भारतीय राज्यों को अंग्रेजी राजनैतिक परिधि में लाने के लिए सहायक संधि प्रणाली का प्रयोग किया। उसने सहायक संधि का आविष्कार नहीं किया था, इस प्रणाली का अस्तित्व तो पहले से ही था, वह क्रमिक रूप से विकसित हुई थी। संभवतः डुप्ले जो है प्रथम यूरोपीय था जिसने अपने आ, अपनी सेना किराए पर भारतीय राजाओं को दी थी। अंग्रेजों ने भी यह प्रणाली अपनाई। प्रथम सहायक संधि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में अवश्य की गई, जब कंपनी ने निश्चित धन के बदले उसकी सीमाओं की रक्षा करने का वचन दिया। लॉर्ड वेलेजली द्वारा विशिष्ट रूप से प्रवर्तित सहायक संधि को स्वीकार करने वाले राज्य थे हैदराबाद, और हैदराबाद जो है चौदह सौ अंठानवे तथा अठारह सौ, मैसूर है सत्रह सौ निन्यानवे, तंजौर अक्टूबर सत्रह सौ निन्यानवे, अवध, पेशवा, बरार, बरार के जो भोसले हैं ये सिंधिया और जोधपुर, जयपुर, मछेरी, बूंदी तथा भरतपुर, दौलतराव सिंधिया और जसवंत होलकर दोनों जो है पूना में अपने को सर्वश्रेष्ठ मतलब कि सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शित करना चाहते थे। बाजीराव द्वितीय जो है ये संधि मतलब संधियों का साथ दे रहा था। उसने 1801 में जसवंत के भाई की हत्या कर दी। परिणाम स्वरूप जसवंत होलकर की सेना ने पूना पर आक्रमण कर पेशवा और सिंधिया की संयुक्त सेना को परास्त कर दिया। बाजीराव द्वितीय ने भागकर बसीन में शरण ली। 31 दिसंबर 1802 को अंग्रेजों से बसीन की संधि की आ, मतलब अंग्रेजों से जो है बसीन की संधि की संधि के अनुसार जो पेशवा बाजीराव द्वितीय है अंग्रेजों की संरक्षकता स्वीकार कर ली। यह संधि मराठों द्वारा अंग्रेजों के साथ की गई प्रथम सहायक संधि थी। सोलह नंबर क्वेश्चन है, सहायक संधि किसके काल में जो है क्रियान्वित किया गया? तो लॉर्ड वेलेजली, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सत्रह, सहायक संधि व्यवस्था को स्वीकार करने वाला प्रथम भारतीय देशी शासक कौन थे? तो हैदराबाद के निजाम, बी ऑप्शन सही है। इसके बारे में जो है पीछे डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट अठारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए जिन्होंने लॉर्ड वेलेजली के साथ सहायक संधि की थी और उनके द्वारा किए गए संधियों का सही कालानुक्रम के जो कुट है नीचे आपको दिए गए, बताइए कि कौन सा जो कुट है सही है। देखिए इसमें जो है आपका ए ऑप्शन सही है। कैसे? देखिए हैदराबाद पहले जो है संधि करता है, इसके बाद मैसूर, अवध और सिंधिया, वन टू थ्री फोर, इसी तरह जो है कालानुक्रम अनुसार ए ऑप्शन सही है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं उन्नीस है, सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला शासक था, कौन था? तो अवध का नवाब था। वेलेजली ने सहायक संधि का आविष्कार नहीं किया, ये याद रखना है। इस प्रणाली का अस्तित्व पहले से ही था। डुप्ले प्रथम यूरोपीय था जिसने अपनी सेना जो किराए पर भारतीय राजाओं को दी थी। क्लाइव के काल से यह प्रणाली लगभग सभी गवर्नर जनरलों ने अपनाई थी। वेलेजली की विशेषता केवल यह थी कि उसने इसका विकास कर अपने संपर्क में आने वाले सभी देशी राजाओं के संबंध में इसका प्रयोग किया। प्रथम सहायक संधि सत्रह सौ पैंसठ में अवश्य की गई, जबकि कंपनी ने निश्चित धन के बदले उसकी सीमाओं की रक्षा करने का वचन दिया और अवध ने एक अंग्रेज रेजिडेंट को लखनऊ में रखना स्वीकार किया। देखिए नोट में है, नोट में यह है कि यदि प्रश्न में वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाले प्रथम राज्य के बारे में पूछा जाए तो उत्तर आपका क्या होगा? हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बीस नंबर है, निम्न में से सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी, किसने स्वीकार नहीं की थी? तो इंदौर के होलकर राज्यों ने। तो सॉरी बी ऑप्शन आपका सही है, इंदौर के होलकर राज्य ने जो है सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी। इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं।
लॉर्ड वेलेजली ने भारतीय राज्यों को अंग्रेजी राजनीतिक परिधि में लाने के लिए सहायक संधि का प्रयोग किया। इंदौर के होलकर ने सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी। जिन राज्यों ने वेलेजली की सहायक संधि स्वीकार किए थे वो थे हैदराबाद, मैसूर, तंजौर, अवध, पेशवा, बरार के भोसले, सिंधिया, जोधपुर, जयपुर, मछेरी, बूंदी और भरतपुर। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय राज्यों पर अंग्रेजी प्रभुत्व स्थापित करने के लिए किसने जो है प्रशासन में सहायक संधि प्रणाली का सूत्रपात किया? वो है लॉर्ड वेलेजली। लॉर्ड वेलेजली प्रथम अंग्रेज था जिसने भारतीय राज्यों को अंग्रेजी राजनैतिक परिधि में लाने का प्रयास किया। किसके माध्यम से? तो सहायक संधि प्रणाली के माध्यम से। डुप्ले प्रथम यूरोपीय था जिसने भारत में सहायक संधि के नीति का अनुसरण किया और अपनी सेना भारतीय राजाओं को किराए पर दी। अंग्रेजों ने प्रथम सहायक संधि जो अवध के साथ सत्रह सौ पैंसठ में की थी। बाईस नंबर क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी का राजपूत राज्यों में सहायक संधि करने का जो मुख्य उद्देश्य था क्या था? तो अंग्रेजों की प्रभुसत्ता स्थापित करना। डी ऑप्शन सही है। और इसके बारे में एक लाइन है, देख लेते हैं। लॉर्ड वेलेजली ने भारतीय राज्यों को अंग्रेजी राजनीतिक परिधि में लाने के लिए सहायक संधि का प्रयोग किया। इससे अंग्रेजी सत्ता की श्रेष्ठता और प्रभुसत्ता जो है स्थापित हो गई। तेईस नंबर क्वेश्चन है, उस समय जब नेपोलियन की शक्ति के सामने यूरोप में साम्राज्य जो है धाराशाही हो रहे थे, नीचे लिखे गवर्नर जनरलों में से किस एक ने भारत में ब्रिटिश जो है पताका फहराए रखी? तो ए ऑप्शन है लॉर्ड डलहौजी, बी है लॉर्ड कॉर्नवालिस और सी है आपका लॉर्ड वेलेजली, डी है लॉर्ड हेस्टिंग्स। तो आपका सी ऑप्शन सही है। देखिए, लॉर्ड वेलेजली ने भारत की ओर से सत्रह सौ संतानवे में प्रस्थान किया, जो कि आंग्ल इतिहास में संभवतः सबसे अंधकारमय समय था। फ्रांस के विरुद्ध यूरोपीय शक्तियों का बना हुआ मोर्चा छिन्न-भिन्न हो चुका था। नेपोलियन मिस्र, मिस्र तक और सीरिया को जो है विजित कर चुका था और गंभीरतापूर्वक जो है भारत पर आक्रमण करने की सोच रहा था। ऐसी परिस्थितियों में वेलेजली ने भारत में सहायक संधि प्रणाली का प्रयोग किया, जिससे अंग्रेजी सत्ता की श्रेष्ठता स्थापित हो गई तथा नेपोलियन का भी भय टल गया। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, आंग्ल नेपाल युद्ध जिसके शासनकाल में हुआ था वह है कौन है? तो लॉर्ड हेस्टिंग्स। बी ऑप्शन सही है। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है पच्चीस, निम्नलिखित में से कौन सा युग में सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए, हेक्टर मुनरो का संबंध बक्सर के युद्ध से है, ये तो सही है। और बी जो है लॉर्ड लॉर्ड हेस्टिंग्स जो है आंग्ल नेपाल युद्ध से संबंधित, ये भी सही है। लॉर्ड वेलेजली का संबंध चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध से, ये भी सही है। लेकिन डी जो है आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस का संबंध तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध से नहीं है, तो आपका डी ऑप्शन सही है।
और इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध जो है 1817-18 ईस्वी में होता है, लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय में हुआ है, न कि लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में, ठीक है। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध जो है ये लॉर्ड वेलेजली एवं आंग्ल नेपाल युद्ध लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय, जबकि बक्सर का युद्ध जो है ये हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में लड़ा गया था। 26 नंबर क्वेश्चन है, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध संबंधित है, किससे संबंधित है बताइए? तो लॉर्ड हेस्टिंग्स से। 26 के बाद और 27 नंबर क्वेश्चन है, सर थॉमस मुनरो किन वर्षों में जो है मद्रास के Governor रहे हैं? तो देखिए 1820 से 1827, ये ऑप्शन सही है। इनके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। सर थॉमस मुनरो, इनका समय है 1820 से 1827, ये इस, इस समय तक जो है मद्रास के Governor रहे हैं। दक्षिण भारत में भू राजस्व वसूली के लिए लागू की गई व्यवस्था रैयतवाड़ी व्यवस्था जो थी, आ, मतलब कि इस समय जो है भू राजस्व वसूली के लिए जो व्यवस्था थी वो कौन सी थी? रैयतवाड़ी व्यवस्था। इस व्यवस्था के जन्मदाता जो है वो है थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड, जिन्होंने सर्वप्रथम इसे तमिलनाडु के बारामहल जिले में जो है लागू किया था। और इसके बाद यह व्यवस्था जो है मद्रास, बंबई के कुछ हिस्सों में, असम तथा कुर्ग यानी आधुनिक कर्नाटक का एक भाग है, यहाँ पे लागू की गई। 28 नंबर क्वेश्चन है, तथाकथित कुशासन के आधार पे किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को ले लिया था, बताइए। तो देखिए इसमें जो है आपका सी ऑप्शन सही है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक। और इसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने जुलाई 1828 में गवर्नर जनरल का कार्यभार संभाला। इसने सती प्रथा, बालिका शिशु वध जैसी सामाजिक कुरीतियों को जो है समाप्त करने के लिए प्रभावकारी प्रयत्न किए। देश में ठगी प्रथा जो है इसको समाप्त कर शांति और व्यवस्था जो है शांति और व्यवस्था को स्थापित की। उसने कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स की इच्छाओं के अनुसार भारतीय रियासतों के प्रति यथासंभव तटस्थता की नीति अपनाई। जयपुर में अव्यवस्था ने जो है ऐसा उग्र धारण ऐसा उग्र रूप धारण किया कि ब्रिटिश रेजिडेंट पर ही प्रहार कर दिया गया, परंतु इस, इस पर, इस पर भी जो है बेंटिंक ने हस्तक्षेप करना स्वीकार नहीं किया। इसी प्रकार जोधपुर, बूंदी, कोटा और भोपाल में उसने हस्तक्षेप नहीं किया। ऐसा करने के लिए पर्याप्त कारण भी थे, परंतु उसने इस नीति का अनुसरण छोड़कर 1831 में मैसूर और 1834 में कुर्ग एवं कछार के रियासतों को अपने प्रदेश में मिला लिया, क्योंकि वहां जो है बहुत अधिक अव्यवस्था थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, अ, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है उनतीस नंबर, निम्नलिखित बंगाल के गवर्नर जनरलों में कौन जो है एक तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध से संबंध है? बताइए किनका संबंध रहा है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस का बी ऑप्शन सही है। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, इसका समय जो है 1790 से सत्रह सौ बानवे है। आ, ये लॉर्ड कॉर्नवालिस से संबंधित है। इस युद्ध में कॉर्नवालिस ने स्वयं अपनी सेना का जो है बागडोर संभाली थी और इस युद्ध में टीपू ने श्रीरंगपट्टनम की संधि जो है सत्रह सौ बानवे में कर ली थी, जिसके अनुसार टीपू को अपने राज का लगभग आधा भाग अंग्रेजों को देना पड़ा था। तीस नंबर क्वेश्चन है, ठगों के दमन में निम्नलिखित में से कौन सा संबंध था? तो देखिए कैप्टन स्लीमैन, बी ऑप्शन सही है। ठगों में हिंदू और मुसलमान दोनों धर्म के अनुयायी जो है सम्मिलित थे। वास्तव में ये लोग जो थे काली, दुर्गा और भवानी की पूजा करते थे। प्रायः ये अपने शिकार का सिर काटकर देवी के चरणों में बलि के रूप में चढ़ाते थे। उन्हें विश्वास था कि उनका यह धंधा विधि का विधान है। उनके शरीर की मृत्यु उनके भाग्य में उसी प्रकार लिखी होती थी। सती प्रथा के प्रश्न पर तो कुछ मतभेद था, किंतु ठगी के विषय में समस्त जनता ने सरकार का समर्थन किया। लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने जो है कैप्टन स्लीमैन को ठगी के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए नियुक्त किया था। उसने लगभग 1500 ठगों को बंदी बना लिया। अनेक ठगों को फांसी दी गई, शेष को आजीवन निर्वासित कर दिया गया। अठारह ईस्वी के पश्चात संगठित रूप से ठगों का अंत हो गया। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, सती प्रथा पर पाबंदी किसने लगाई थी? बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपका देखिए सी ऑप्शन सही है, विलियम बेंटिंक। इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। सती शब्द का अर्थ है एक पवित्र और सच्चा चरित्र नारी। हिंदू परंपरा में विवाह एक संस्कार माना जाता है, अर्थात आत्माओं का संबंध, स्त्री और पुरुष का संबंध शाश्वत और जन्म जन्मांतर में रहने वाला है। यह माना जाने मतलब कि इसको जो है इसको लेकर यह माना जाने लगा कि स्त्री को अपने पति के साथ ही मर जाना चाहिए और उसके शरीर के साथ ही अपने शरीर को भस्म कर देना चाहिए। 18वीं शताब्दी तक ब्राह्मणों ने यह कहना आरंभ कर दिया था कि स्त्री के सती होने से उसके पति के कुल की सात पीढ़ियों तक लोग जो है स्वर्ग को प्राप्त कर लेंगे, मतलब करते रहेंगे। ऊंचे कुल के ब्राह्मणों, क्षत्रियों और राजपूतों में यह परंपरा बहुत से जो है प्रचलित थी, बहुत विख्यात थी। कुछ प्रबुद्ध भारतीय राजाओं ने इस क्रूर परंपरा को बंद करने का प्रयत्न किया। अकबर ने भी इसे बंद करने का प्रयत्न किया था। मराठों ने अपने प्रदेशों में इसे बंद कर दिया था। गोवा में पुर्तगालियों ने और फ्रांसीसियों ने चंद्रनगर में इसका जो है इसको बंद करने के लिए कुछ उपाय भी किए। कॉर्नवालिस, मिंटो और लॉर्ड हेस्टिंग्स जैसे आरंभिक गवर्नर जनरलों ने बलपूर्वक मादक वस्तुओं के प्रयोग से अल्पवयस्क विधवाओं और गर्भवती स्त्रियों को सती होने पर रोक लगा दी थी, परंतु वह सफल नहीं हुए। राजा राममोहन राय जैसे प्रबुद्ध भारतीय सुधारकों ने विलियम बेंटिंक के जो है विलियम बेंटिंक को इस प्रथा को जो है अवैध घोषित करने की प्रेरणा दी। बहुत से समकालीन प्रगतिशील समाचार पत्रों ने इनका समर्थन किया और विलियम बेंटिंक ने कानून बनाकर सती प्रथा को पूरी तरह से प्रतिबंध कर दिया। दिसंबर अठारह के नियम जो आपका है सत्रह द्वारा विधवाओं को जलाना अवैध घोषित कर दिया गया। प्रारंभ में यह कानून केवल बंगाल प्रेसिडेंसी में लागू किया गया और 1830 में यह नियम बंबई और मद्रास प्रेसिडेंसी में भी लागू कर दिया गया। इस तरह से इसके बारे में पूरा जो है जानकारी आपको रखना है, इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे क्वेश्चन इस पे आपको पूछे भी गए हैं। बत्तीस है विलियम बेंटिंक के द्वारा सती प्रथा किस वर्ष समाप्त की गई थी? तो अठारह सेम क्वेश्चन है। तैतीस भी आपका जो है सेम क्वेश्चन है। इनमें से किस वर्ष जो है बंगाल के दासों से, दासों के निर्यात पे जो है रोक आ, मतलब रोक दिया गया था, रोक लगा दिया गया था। तो दासों के निर्यात को रोक दिया गया था सेवेंटी एटी नाइन में। बी ऑप्शन सही है। इसके बारे में जो है ऊपर में भी डिस्कस किए थे हम लोगों ने, और दो तीन लाइन फिर से देख लेते हैं। सेवेंटी एटी नाइन की घोषणा के द्वारा बंगाल से दासों का निर्यात जो है बंद कर दिया गया। 1811 और 1823 ईस्वी में दासों के संबंध में कानून बनाए गए। 1833 के चार्टर एक्ट में दासता को शीघ्र अतिशीघ्र समाप्त करने के लिए Governor के Governor से जो है कानून बनाने को कहा गया। 1843 में समस्त भारत से दासता को अवैध घोषित कर दिया गया और 1860 ईस्वी में भारतीय दंड संहिता के अनुसार दासता को अपराध घोषित कर दिया गया। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, लॉर्ड डलहौजी द्वारा अवध का अंग्रेजी राज में विलय निम्न में से किस रीति से हुआ था? तो देखिए इसमें जो है कुप्रशासन के कारण किया गया था, आपका डी ऑप्शन सही है, ठीक है। और इसके बारे में दो चार लाइन है, देख लेते हैं। लॉर्ड डलहौजी ने अवध के नवाब वाजिद अली शाह पर कुशासन के आरोप लगाकर तेरह फरवरी अठारह सौ छप्पन को उसको जो है अंग्रेजी अंग्रेजी राज में विलय कर लिया। डलहौजी ने अवध के विलय की योजना बहुत दक्षतापूर्वक बनाई। उसने अपने अधिकारी और वहां के शासन की जांच करने के लिए जो है भेजे और एक विस्तृत विवरण और वहां के कुशासन के विषय में जो है वहां के कुशासन के विषय में उसको भेजा, विवरण भेजा था, जिसे लंदन भेजकर उसने जो है अवध के लिए, अवध के विलय के लिए गृह सरकार की अनुमति प्राप्त कर ली। गृह सरकार और ब्रिटिश जनता तैयार करने के बाद, मतलब ब्रिटिश जनमत तैयार करने के बाद जो है डलहौजी ने बहुत तत्परता से कार्य किया और अपने इस कार्य को डलहौजी ने इन शब्दों में उचित ठहराया।
यदि अंग्रेज सरकार इस प्रकार के कुशासन को, जिसमें करोड़ों लोग पिस रहे हैं, अधिक समय तक चलाने में सहायता देती है तो मानव और ईश्वर दोनों की दृष्टि में दोषी होगी। अवध के अतिरिक्त डलहौजी के व्यक्तित्व के सिद्धांत के अंतर्गत विलय किए गए जो प्रदेश हैं, देख लेते हैं, वह है सतारा जो विलय हुआ था 1848 में। इसके बाद जैतपुर एवं संबलपुर, बघाट, उदयपुर, झांसी, नागपुर और करौली। 35 नंबर क्वेश्चन है, ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलय कब हुआ था? तो सेम क्वेश्चन है 1856 में, डी ऑप्शन सही है। इसके बाद नेक्स्ट हमारा 36 के बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी 35 के बाद 36 क्वेश्चन है, अधोलिखित युग्मों में से कौन जो है सुमेलित है? तो बताइए। तो देखिए अवध का जो विलय है 1856 ईस्वी में दिया गया है, सेम क्वेश्चन है जो ऊपर में डिस्कस किए थे, सी ऑप्शन आपका सही है। और 37 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने विलय की नीति जो है नियोजित एवं क्रियान्वित की? तो सी ऑप्शन सही है, डलहौजी। सेम क्वेश्चन है। 38 नंबर भी सेम क्वेश्चन पूछा गया है, ब्रिटिश द्वारा कुशासन का बहाना लेकर निम्नलिखित प्रांतों में से किस एक का जो है शासन हटा दिया था? बताइए। तो था आपका अवध, ये ऑप्शन सही है। उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित राजसी राज्यों के विलय का क्रम पर जो है आपको विचार करने हैं। तो देखिए इसमें जो है आपका आ, पहले आएगा सतारा, संबलपुर, इसके बाद झांसी, यानी three two one, C option आपका सही है। उनचालीस के बाद आपका चालीस नंबर क्वेश्चन भी सेम ही है, लॉर्ड डलहौजी के विलय नीति का प्रथम शिकार निम्नलिखित में से कौन हुआ था? तो देखिए ए ऑप्शन झांसी है, बी सतारा, सी ऑप्शन में जो है आपका करौली और संबलपुर, तो बी ऑप्शन सही है सतारा, ठीक है। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, अंग्रेजों द्वारा सिंध विजय संपन्न हुआ लॉर्ड एलेनबरो के समय में, और इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए लॉर्ड एलेनबरो के काल जो है 1824 से 1844 है, और इस काल, इसके काल के दौरान अगस्त 1843 में सिंध को पूर्ण रूप से ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया। यह प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध का एक प्रमुख परिणाम था। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, सिंध पर ब्रिटिश ने कब कब्जा किया था? बताइए। तो देखिए 1843 में सेम क्वेश्चन है, बयालीस का ये ऑप्शन सही है। तैतालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन अवध का ब्रिटिश रेजिडेंट था तथा जब अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ? तो बताइए अवध का ब्रिटिश रेजिडेंट था जब अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ तो जेम्स आउटरम, ये ऑप्शन आपका सही है। इसके बारे में देख लेते हैं। अठारह सौ चौवन में स्लीमैन के स्थान पे जेम्स आउट्रम को अवध का ब्रिटिश रेजिडेंट बनाया गया था। उसने कहा कि अवध का प्रशासन बहुत दूषित है तथा जनता की अवस्था जो है बहुत शोचनीय है। आउट्रम की रिपोर्ट को ही फरवरी अठारह सौ छप्पन में अवध के अधिग्रहण का आधार बनाया गया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय लखनऊ में ब्रिटिश रेजिडेंट हेनरी लॉरेंस था जो विद्रोहियों के हाथों मारा गया था।
चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश Governor के समय बिछाई गई थी? तो लॉर्ड डलहौजी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसके बारे में देख लेते हैं। भारत में रेल निर्माण की दिशा में जो है प्रथम प्रयास ब्रिटिश Governor लॉर्ड डलहौजी द्वारा किया गया। प्रथम रेलवे लाइन अठारह सौ तिरपन में बंबई से थाने के बीच डलहौजी के समय बिछाई गई थी। भारत में रेलवे के विकास का मुख्य उद्देश्य जो था वो था कच्चे माल को देश के आंतरिक भागों से बंदरगाहों तक ले जाना। इसका दूसरा उद्देश्य सेना को दूरदराज के क्षेत्रों तक पहुंचाना भी था और ब्रिटिश शासकों के प्रति होने वाले किसी भी विद्रोह को सरलता से कुचला जा सके। ठीक है, रेलवे का सर्वाधिक विस्तार जो है उन्नीस सौ के आसपास लॉर्ड कर्जन के समय में हुआ था। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में प्रथम रेल लाइन का निर्माण किन नगरों के बीच हुआ था? तो बंबई और थाने के बीच। बी ऑप्शन सही है। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में पहली रेलवे लाइन कब शुरू हुई थी? बताइए। सेम क्वेश्चन है, अठारह सौ तिरपन। सैंतालीस है, किस कंपनी ने सर्वप्रथम भारत में रेल यात्रा प्रारंभ की? तो Great Indian Peninsula Railway. B option सही है। और इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए अठारह सौ तिरपन में बंबई के बोरी बंदर स्टेशन से थाने के मध्य भारत में सर्वप्रथम रेल यात्रा का प्रारंभ ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे द्वारा शुरू किया गया था। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, ब्रिटिश भारतीय राज क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार हुआ किसके समय में? तो डलहौजी के समय में। आपका बी ऑप्शन सही है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें 48 का कुछ दो चार पॉइंट है, देख लेते हैं पहले, इसके बाद उनचास नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देखिए ब्रिटिश भारतीय राज क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार जो है डलहौजी के समय में होता है। डलहौजी के विजय और विलय से लगभग ढाई लाख वर्ग मील का क्षेत्र ब्रिटिश कंपनी के अधीन आ गया। इस मतलब उसके बारे में रिचर्ड टेम्पल का कथन है कि एक साम्राज्यवादी प्रशासक के रूप में जो योग्य व्यक्ति इंग्लैंड ने भारत भेजे, उनमें से किसी ने भी कदाचित ही उसकी समानता की अतिक्रमण तो कभी नहीं किया। तो ये जो है रिचर्ड टेम्पल का कथन है, जिनके प्रति है उसका नाम याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। तो आप देखिए वीडियो को रिवीजन करते रहिए, इंपॉर्टेंट है, ताकि आपको जो है रिकॉल होता रहेगा। 49 नंबर क्वेश्चन है, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट को जो है 1845 और 1855 के दौरान, 1845 1855 के दौरान जो है स्वरूप देने वाले थे, कौन देने वाले थे? तो ये डलहौजी थे। ये ऑप्शन सही है। देखिए डलहौजी से पूर्व सार्वजनिक निर्माण का कार्य एक सैनिक बोर्ड पर था। इसके कार्यकाल में पहली बार एक अलग सार्वजनिक निर्माण विभाग बनाया गया और सार्वजनिक उपयोग के कार्य के लिए बहुत सा धन व्यय किए जाने लगा।
फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासन में जो है क्रियान्वित किया गया था, बताइए? तो लॉर्ड कैनिंग, बी ऑप्शन सही है। देखिए ईश्वर चंद्र विद्यासागर के अथक प्रयासों के फलस्वरूप लॉर्ड कैनिंग के समय विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन पारित हुआ। इस अधिनियम के नियम पंद्रह के तहत जो है विधवा विवाह को वैध मान लिया गया और उस विवाह से उत्पन्न हुए बालक वैध घोषित किए गए। विधवाओं के कल्याण से जुड़े अन्य नेता जो थे वो थे पश्चिमी भारत में विष्णु शास्त्री और धोंदो केशव कर्वे। धोंदो केशव, केशव कर्वे ने जो है अठारह सौ निन्यानवे में पूना में विधवा आश्रम की स्थापना की। इस पॉइंट को जो है याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इक्यावन, एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर सुनाया था किसने? तो लॉर्ड कैनिंग ने। बी ऑप्शन सही है। और इसके बारे में दो चार लाइनें देख लेते हैं। देखिए अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति का सबसे महत्वपूर्ण परिणाम था महारानी की उद्घोषणा। यह उद्घोषणा एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को इलाहाबाद में हुए दरबार में लॉर्ड कैनिंग द्वारा उद्घोषित की गई थी। इसमें ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन की समाप्ति और भारत के शासन को सीधे ब्रिटिश शाही ताज के अंतर्गत लाए जाने की घोषणा की गई। महारानी की घोषणा के अनुसार क्षेत्रों के सीमा विस्तार की नीति समाप्त कर दी गई और स्थलीय राजाओं का अधिकार, गौरव तथा सम्मान का जो है अपने समान ही संरक्षण का विश्वास दिलाया गया। इसके तहत लॉर्ड कैनिंग ब्रिटिश का ब्रिटिश जो है ब्रिटिश भारत का प्रथम वायसराय बना। तो याद रखना है लॉर्ड कैनिंग जो है ब्रिटिश भारत का ये प्रथम वायसराय है। बावन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जो है एक भारत का प्रथम वायसराय था? तो देखिए आ गया सेम क्वेश्चन है, सी ऑप्शन लॉर्ड कैनिंग। तिरपन नंबर क्वेश्चन है, एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र पढ़कर सुनाया था लॉर्ड कैनिंग ने, कहां पे? तो इलाहाबाद में। ये ऑप्शन सही है। चौवन नंबर क्वेश्चन है, अपने पुत्र के स्थान पे दूसरे उत्तराधिकारी को गोद लेने के अधिकार को पुनः स्थापित किया था अठारह सौ अंठावन की सामग्री की घोषणा ने, यानी डी ऑप्शन सही है। इसके बाद नेक्स्ट, अच्छा इसके बारे में दो चार लाइनें देख लेते हैं, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। देखिए महारानी की उद्घोषणा एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को इलाहाबाद में हुए दरबार में लॉर्ड कैनिंग द्वारा उद्घोषित की गई, जिसमें भारतीय देशी राज्यों के प्रति नीति को भी व्यापक रूप से परिवर्तित किया गया और ब्रिटिश साम्राज्य के लिए संभावित किसी संकटापन्न स्थिति से बचाव के लिए उनका प्रयोग करने हेतु उन्हें तैयार किया गया। विजय और विलय की नीति का पूर्णतः परित्याग कर दिया गया और देशी राज्यों के शासकों को उत्तराधिकारी गोद लेने की अनुमति दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा पचपन नंबर, महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री जो है नियुक्त किया गया था कब? तो अठारह में। सेम क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, छप्पन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने भारत में दास प्रथा को जो है समाप्त किया था? तो लॉर्ड एलेनबरो ने। बी ऑप्शन सही है। और नेक्स्ट हमारा है संतावन, निम्न में से कौन सा एक जो है सही सुमेलित है? तो देखिए इसमें जो सही सुमेलित है अस्थायी बंदोबस्त का संबंध लॉर्ड कॉर्नवालिस से है, ठीक है, बाकी आपका जो है सही सुमेलित नहीं है। इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने सत्रह सौ तिरानवे में अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली लागू की, जबकि चतुराईपूर्ण निष्क्रियता यानी उच्चतम निष्क्रियता नीति जॉन लॉरेंस, सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली से और व्यापक का सिद्धांत लॉर्ड डलहौजी से संबंध है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए, ए ओ ह्यूम ने लॉर्ड डफरिन के कार्यकाल में जो है की थी। अंठावन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जो है किसका सुमेल नहीं है? तो देखिए इसमें जो है उच्चतम निष्क्रियता का सिद्धांत जो है लॉर्ड कैनिंग से नहीं है, ऊपर में जस्ट अभी अभी हम लोगों ने डिस्कस भी किया था, तो सुमेल नहीं है जो है आपका डी ऑप्शन। और उनसठ नंबर क्वेश्चन है, अस्थायी बंदोबस्त किसके शासनकाल में जो है आरंभ किया गया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस, बी ऑप्शन सही है। साठ नंबर है, निम्नलिखित में से सही सुमेलित नहीं है, कौन सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए जो सी ऑप्शन है, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध का संबंध लॉर्ड हेस्टिंग्स से नहीं है, तो इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध 1803 से 1806 के बीच लॉर्ड वेलेजली के काल में हुआ था। लॉर्ड हेस्टिंग्स के काल में तृतीय और अंतिम आंग्ल मराठा युद्ध 1817 से 1818 के बीच हुआ था। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध में मराठों के पराजय के पश्चात लॉर्ड हेस्टिंग्स ने पेशवा की गद्दी 1818 में समाप्त कर दी थी। पश्चिमी भारत में स्थित पेशवा का समस्त प्रदेश जो है बंबई प्रेसिडेंसी बंबई प्रेसिडेंसी में जो है सम्मिलित कर लिया गया। और इसका अतिरिक्त कंपनी ने बुंदेलखंड, मालवा और शेष भारत जिस पर पेशवाओं का प्रभुत्व था, राजनीतिक अधिकार कर लिया। तो अन्य तीनों युग्म सुमेलित हैं। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, पेशवाई को कब समाप्त किया गया था? बताइए। सेम क्वेश्चन है, 1818 में। बासठ नंबर है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए इसमें जो है आंग्ल नेपाल युद्ध का जो संबंध है वह सर जॉन शोर से नहीं है, यानी सी ऑप्शन सही है। तो किन से है देख लेते हैं। देखिए आंग्ल नेपाल युद्ध जो है लॉर्ड हेस्टिंग्स के काल में हुआ था। अठारह सौ चौदह में पहला युद्ध लड़ा, लड़ा गया था, लेकिन कोई विशेष सफलता इसमें नहीं मिली थी। 1815 में दूसरा युद्ध लड़ा गया और कुमायूं में अल्मोड़ा को जीत लिया गया। मेजर जनरल ऑक्टरलोनी ने वीर गोरखा सरदार अमर सिंह थापा को मालवा का जो किला है, मालवा का किला समर्पित करने के लिए जो है विवश किया। ब्रिटिश सेना राजधानी जो है काठमांडू से तीस मील दूर तक पहुंच गई। नेपाल शासक ने 1816 में सुगौल की संधि की। कुमायूं, गढ़वाल और शिमला जिले जो है अंग्रेजों को सौंप दिए। तिरसठ नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है एक सही सुमेलित है? वह है आपका चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध का संबंध लॉर्ड वेलेजली से, सी ऑप्शन सही है। और देखिए लॉर्ड एलेनबरो का संबंध जो है सिंध का अंग्रेजी राज में अगस्त अगस्त 1843 में विलय से। लॉर्ड डलहौजी का संबंध जो है कुशासन के आरोप में 1856 में विधवा का, सॉरी अवध का विलीनीकरण से। और लॉर्ड वेलेजली का संबंध है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध। और लॉर्ड हेस्टिंग्स का संबंध है तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध 1817-1818। तो डेट भी याद रखना है और जो संबंध है किन से संबंध है ये भी याद रखना है। चौसठ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है युग में सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए इसमें जो है प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध का जो आरंभ होना जिससे संबंध है वह है लॉर्ड लिटन से नहीं है, यानी डी ऑप्शन सही है जो आपका सुमेलित नहीं है। लॉर्ड लिटन का संबंध प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध का आरंभ होने से नहीं है, तो किन से है? देखिए प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध जो है अठारह से 1842 के मध्य होता है। इस दौरान भारत के गवर्नर जनरल ऑकलैंड थे। लॉर्ड लिटन के समय द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था और इसका समय 1878 से 1880। पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जो है कौन चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति के साथ जुड़ा हुआ है? तो वह है लॉर्ड सॉरी जॉन लॉरेंस, यानी डी ऑप्शन आपका सही है। और इसके बारे में दो लाइनें देख लेते हैं। देखिए चतुराईपूर्ण निष्क्रियता या कुशल आक्रमणता की नीति यानी जो है ये आंग्ल अफगान संबंध के संदर्भ में लॉर्ड एलेनबरो के काल से प्रारंभ होकर लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक के काल तक चली। इस काल को कुशल आक्रमणता की नीति का काल कहा जाता है और इस नीति को प्राय जॉन लॉरेंस के नाम से विशिष्ट रूप से संबंधित किया जाता है, क्योंकि उसके वायसराय काल में इस नीति का अनुसरण करने का स्पष्ट अवसर मिला और इस नीति की रूपरेखा स्पष्ट रूप से निश्चित की गई। कुशल आक्रमणता शब्द जो है इसका जे डब्ल्यू एस वाइली ने एडिनबरा रिव्यू के एक लेख में प्रयोग किया था। तब से यह शब्द भिन्न भिन्न जो है वायसरायों की नीतियों के समर्थन अथवा आलोचना के लिए प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर छियासठ है, भारत में अंग्रेज के समय में प्रथम जनगणना हुई थी किसके कार्यकाल में? तो लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। सी ऑप्शन सही है। देखिए भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना अठारह सौ उनहत्तर बहत्तर के काल में हुआ था, यानी अठारह सौ बहत्तर में प्रारंभ हुआ था लॉर्ड मेयो के काल में। लॉर्ड रिपन के काल में नियत नियमित जो जनगणना है अठारह सौ इक्यासी से शुरू होता है।
सड़सठ नंबर क्वेश्चन है, वह कौन सा व्यक्ति था जिसने भारत में पहली बार जनसंख्या की जनगणना करवाई? वह है लॉर्ड मेयो। बी सॉरी सड़सठ का डी ऑप्शन सही है। इसके बाद अड़सठ है, किस वायसराय की हत्या अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जब वे भ्रमण पे थे एक दंडित अपराधी द्वारा की गई थी? तो लॉर्ड मेयो की। और इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए लॉर्ड मेयो, इनका समय है अठारह सौ उनहत्तर से बहत्तर। ये इनकी हत्या अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भ्रमण के दौरान एक दंडित अपराधी द्वारा की गई थी। मेयो प्रथम गवर्नर जनरल था जिसकी हत्या उसके कार्यकाल में की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 69, किस वायसराय की हत्या उसके कार्यकाल में हुई थी? तो सेम क्वेश्चन है लॉर्ड मेयो की। और 70 नंबर क्वेश्चन है, अफगानिस्तान के प्रति एक जोश भरी अग्र नीति का जो है यानी फॉरवर्ड नीति का जो है अनुसरण करने वाला गवर्नर जनरल कौन था? तो वो था लिटन। डी ऑप्शन सही है। देखिए 1876 में लिटन के वायसराय बनकर आने पर अफगानिस्तान के प्रति अपनाई गई नीति में परिवर्तन आया। कुशल आक्रमणता नीति के स्थान पे जो है अग्रगामी नीति का अनुसरण होने लगा। वैज्ञानिक सीमा की खोज के क्रम में जो है सरकार ने कबायली प्रदेशों में हस्तक्षेप किया और बहुत से सामरिक महत्व के स्थानों पर अधिकार कर लिया। अब इस समस्त सीमा पर एक जैसी नीति जो है इसका अनुसरण होने लगा। मेजर संडेमन की बलूचिस्तान में जो है गवर्नर जनरल के एजेंट के रूप में नियुक्ति के साथ बलूचिस्तान में हस्तक्षेप न करने के स्थान पे हस्तक्षेप की नीति अपनाई गई थी। तो याद रखिएगा। 71 क्वेश्चन है, कौन आ, मतलब कौन जो है भारत का वायसराय सबसे दीर्घकाल तक रहा है, बताइए। तो देखिए लॉर्ड कर्जन है, ए ऑप्शन सही है। और इनका समय देख सकते हैं, लॉर्ड कर्जन का जो समय है 1899 से 1905 यानी सात वर्ष। लॉर्ड डफरिन का पांच वर्ष और लॉर्ड हार्डिंग का छह वर्ष और लॉर्ड मेयो का चार वर्ष। तो सबसे ज्यादा कार्यकाल किसका रहा है? तो लॉर्ड कर्जन का। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, भारत में स्थानीय स्वायत्तशासी संस्थाएं अठारह में सशक्त की गई, बताइए की गई थी किनके द्वारा? तो लॉर्ड रिपन के द्वारा। बी ऑप्शन सही है। इसके बारे में थोड़ा डिस्कस भी कर लेते हैं। देखिए अठारह में इंग्लैंड के ग्लैडस्टन के नेतृत्व में उदारवादी दल सत्ता में आया। ग्लैडस्टन यूरोप में स्वतंत्रता का समर्थक था। उसने अपनी भारत के प्रति नीति का जो है इन शब्दों में वर्णन किया है। हमारा भारत में रहने का अधिकार इस तर्क पर है कि हमारा जो है वहां रहना भारतीयों के लिए हितकर है और साथ ही यह कि भारतीय यह अनुभव करें कि यह हितकर है। ठीक है, इस दौरान रिपन को वायसराय पद के लिए चुना गया और रिपन के कार्यकाल का सबसे महत्वपूर्ण कार्य स्थानीय स्वशासन पर सरकारी प्रस्ताव था। रिपन देश की नगरपालिकाओं को विकसित करना चाहता था। उसके अनुसार इन्हीं से देश की राजनीतिक शिक्षा जो है आरंभ होती है और इस प्रस्ताव के तहत ग्रामीण प्रदेशों में स्थानीय बोर्डों की स्थापना की गई। प्रत्येक जिले में जिला उप विभाग, तालुका और तहसील बोर्ड बनाने की जो है आज्ञा हुई। नगरों में नगर पालिकाएं स्थापित की गई और इन स्थानीय संस्थाओं को निश्चित कार्य तथा आय के साधन दिए गए। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन को जो है किसने प्रोत्साहित किया था? तो लॉर्ड रिपन ने। डी ऑप्शन सही है और ऊपर में इसके बारे में डिस्कस भी किए हैं। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, इल्बर्ट बिल विवाद जो है किससे संबंधित है? तो देखिए इल्बर्ट बिल जो है ये विवाद बताइए। देखिए अगर डायरेक्ट मुद्दे की बात करें तो इसमें जो है आपका सी ऑप्शन सही है, यूरोप के लोगों के मामले में की गई सुनवाई के लिए भारतीय न्यायाधीशों पर लगाई गई अयोग्यताओं को हटाया जाना, यानी यूरोप के लोगों के मामले की जो सुनवाई है इसको करने के लिए, सुनवाई को सुचारू रूप से करने के लिए जो है भारतीय न्यायाधीशों पर लगाई गई अयोग्यताओं को हटाया जाना जो था इल्बर्ट बिल विवाद का मुख्य मुद्दा था, यानी इसमें सी ऑप्शन सही है। ठीक है, और इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए सर पीसी इल्बर्ट जो वायसराय की परिषद के विधि सदस्य थे, 2 फरवरी अठारह को विधान परिषद में एक विधेयक जो है प्रस्तुत किया जिसे इल्बर्ट बिल की संज्ञा दी गई। इस विधेयक का जो उद्देश्य था कि जाति भेदभाव पर आधारित सभी न्यायिक अयोग्यताएं तुरंत समाप्त कर दी जाए और भारतीय यूरोपीय न्यायाधीशों की शक्तियां समान कर दी जाए, यानी जो भारतीय और यूरोपीय न्यायाधीश है इनकी शक्तियां बराबर हो जाए, इनमें कोई मतलब कि विभिन्नता ना हो। और यह विधेयक जो है प्रस्तुत किया गया था, आ, मतलब कि जैसा ही यह विधेयक प्रस्तुत किया गया एक बवंडर सा जो है खड़ा हो गया। क्या खड़ा हुआ, क्यों इसमें जो है तहलका मची? देखिए यूरोपीय लोगों ने इसे अपने विशेषाधिकारों को जो है इस पे विशेषाधिकारों पर कुठाराघात बताया, अपना विशेषाधिकार को हनन बताया और इन विशेषाधिकारों की रक्षा के लिए यूरोपीय समुदाय ने एक प्रतिरक्षण संघ यानी डिफेंस एसोसिएशन बनाया और डेढ़ लाख रुपए चंदे के रूप में एकत्रित किए गए। लंदन के प्रसिद्ध पत्र द टाइम्स ने रिपन की नीतियों की आलोचना की और महारानी विक्टोरिया ने भी वायसराय के प्रस्ताव की बुद्धिमत्ता पर जो है संदेह प्रकट किया। 75 नंबर क्वेश्चन है, किस पदा किसकी पदावधि में महिलाओं तथा बच्चों की कार्यावधि के घंटों को सीमित करने और स्थानीय शासन को आवश्यक नियम बनाने के लिए प्राधिकृत करने के लिए प्रथम फैक्ट्री अधिनियम का अधिग्रहण किया गया? वो था लॉर्ड रिपन। सी ऑप्शन है, इसके पदावधि में ये काम किया गया था। इसके बारे में देख भी लेते हैं।
देखिए, लॉर्ड रिपन को ब्रिटिश भारत के वायसराय में सबसे अधिक उदारवादी माना जाता है। उन्होंने 100 या उससे अधिक कार्यरत मजदूरों वाली फैक्ट्रियों में काम करने वाली महिला और बच्चों के संबंध में कुछ उदारवादी नियम बनाए, जिन्हें प्रथम फैक्ट्री अधिनियम 1881 के नाम से जाना जाता है। इस अधिनियम के तहत 7 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को फैक्ट्रियों में काम करने पे रोक लगा दी गई। 7 से 12 वर्ष के बच्चों की कार्यावधि जो थी प्रतिदिन 9 घंटे और महीने में 4 दिन की छुट्टी का प्रावधान किया गया। लॉर्ड मेयो के समय में सृजित स्थानीय शासन को वास्तविक स्थानीय शासन बनाने के लिए लॉर्ड रिपन ने उन्हें आवश्यक नियम प्रदान किए और इस कार्य के कारण लॉर्ड रिपन को आधुनिक भारत में स्थानीय शासन का जनक माना जाता है। 76 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किससे भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जो है जनक माना जाता है? तो सेम क्वेश्चन है, लॉर्ड रिपन। इसके बाद अठहत्तर नंबर, सॉरी सतहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आपको मिलान करना है सूची 1 सूची 2 के साथ, ठीक है। तो क्लाइव का संबंध है बंगाल में दोहरा शासन से, बेंटिंक का अंग्रेजी शिक्षा और चार्ल्स मेटकाफ का जो है प्रेस पर से जो है प्रतिबंध हटाने से संबंध है और कर्जन का संबंध है बंग विभाजन से। इस तरह 77 में जो है आपका ए ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं और अच्छा चलिए इसके बारे में दो चार लाइनें इंपॉर्टेंट है इसमें, तो पहले डिस्कस कर लेते हैं, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। तो ये क्लाइव ने 1765 में बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली लागू की। बेंटिंक के कार्यकाल में ही मैकाले द्वारा आधुनिक शिक्षा की जो है नींव रखी गई और अपने प्रस्ताव में मैकाले की योजना यह थी कि एक ऐसा वर्ग बनाया जाए जो रंग और रक्त से भारतीय हो, परंतु प्रवृत्ति और नैतिकता तथा बुद्धि से अंग्रेज हो। मैकाले का विचार 7 मार्च 1835 को एक प्रस्ताव द्वारा अनुमोदित कर दिया गया और जिसमें यह निश्चय हुआ कि उच्च स्तरीय प्रशासन की भाषा जो होगी अंग्रेजी होगी। चार्ल्स मेटकॉफ ने प्रेस पर से प्रतिबंध हटाया, इसीलिए उसे समाचार पत्रों का जो है मुक्तिदाता कहा जाता है। कर्जन के काल में 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ था। 78 नंबर क्वेश्चन में आपको मिलान करना है सूची 1 सूची 2 के साथ। लॉर्ड डलहौजी का संबंध व्यक्तिगत का सिद्धांत से है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक का संबंध सती प्रथा का निषेध से है, लॉर्ड रिपन का स्वायत्त शासन से है और कर्जन का बंगाल का विभाजन से। इस तरह से आपका जो है इसका ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 79 है, निम्नलिखित में से कौन सी जो जोड़ी है यानी गवर्नर जनरल और घटना से सुमेलित है? तो देखिए इसमें जो है लॉर्ड एलेनबरो का संबंध जो है सिंध सिंध का विलय यानी सी ऑप्शन सही है, ठीक है, ये सुमेलित है। इसके बारे में देख लेते हैं।
लॉर्ड एलेनबरो, इनका समय है 1842 से 44। इस समय में 1843 में सिंध का विलय किया गया इनके द्वारा। रेगुलेटिंग एक्ट के तहत वारेन हेस्टिंग्स को जो है बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया। कॉर्नवालिस का कार्यकाल जो है 1786 से 93 तक रहा है। इसके काल की प्रमुख घटनाओं में जो है दास व्यापार पर रोक, सिविल सेवा, पुलिस सेवा, अस्थायी बंदोबस्त का प्रारंभ इत्यादि शामिल है। लॉर्ड वेलेजली का कार्यकाल सत्रह सौ अंठानवे से 1805 तक रहा है और इसके कार्यकाल की जो प्रमुख घटनाएं हैं, सहायक संधि प्रणाली, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध और कलकत्ता के फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। और लॉर्ड डलहौजी का जो कार्यकाल है 1848 से 56 तक है और इसके कार्यकाल की जो प्रमुख घटना है वह है पंजाब का विलय, द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध, सिक्किम का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय और व्यक्तिगत के सिद्धांत के आधार पर विभिन्न भारतीय राज्यों का विलय आदि। 80 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना किसके काल में हुई थी? तो लॉर्ड कर्जन के काल में, सी ऑप्शन सही है। देखिए भारत में पुरातत्व सर्वेक्षण संबंधी जो प्रयास है सत्रह सौ चौरासी में कलकत्ता में विलियम जोन्स द्वारा एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के साथ प्रारंभ हुए थे। 1861 में लॉर्ड कैनिंग द्वारा अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर कनिंघम को जो है प्रथम पुरातात्विक सर्वेक्षक जो है नियुक्त किया गया था। याद रखना है कौन? अलेक्जेंडर कनिंघम। और किसके समय में, किनके द्वारा जो है लॉर्ड कैनिंग के द्वारा। 1871 में पुरातात्विक सर्वेक्षण को सरकार में जो है अलग विभाग बनाकर कनिंघम को इसका महानिदेशक नियुक्त किया गया। लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में जो है 1899 से 1905 के दौरान 1901 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी एएसआई को जो है एकीकृत एवं केंद्रीकृत स्वरूप देते हुए जॉन मार्शल को इसका नया महानिदेशक नियुक्त किया गया। याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। और 81 क्वेश्चन है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना हुई थी, बताइए, लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में। और 82 है, प्राचीन स्मारक संरक्षण एक्ट किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में पारित हुआ था? तो सेम क्वेश्चन है, लॉर्ड कर्जन। और नेक्स्ट है 83, भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना जो है औरंगजेब से किसने की थी? वह है जी के गोखले। बी ऑप्शन सही है, इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए लॉर्ड कर्जन ने अपने वायसराय काल में यानी 1899 से 1905 में जो इनका कार्यकाल है, भारतीय जनमानस की आकांक्षाओं की पूर्णतः अवहेलना करते हुए भारत में ब्रिटिश शासन को सुदृढ़ करने का प्रयास किया। गोपाल कृष्ण गोखले ने कर्जन के प्रशासन की तुलना जो है मुगल सम्राट औरंगजेब से की थी। 84 नंबर क्वेश्चन है, भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के दौरान निम्नलिखित वायसरायों पर विचार कीजिए। तो देखिए इसमें आपको कालानुक्रम के रूप में जो है कूट को चुनना है। तो इसमें देखिए आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सही है।
तो इसके बारे में पहले डिस्कस कर लेते हैं तो आपको खुद से पता चल जाएगा। देखिए लॉर्ड कर्जन का जो समय है वो अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पांच है, ऊपर में भी इसका जो है डिस्कस किए थे। लॉर्ड हार्डिंग उन्नीस सौ दस से उन्नीस सौ सोलह और लॉर्ड चेम्सफोर्ड जो है उन्नीस सौ सोलह से उन्नीस सौ इक्कीस, लॉर्ड इरविन का समय जो है उन्नीस सौ छब्बीस से उन्नीस सौ इकतीस। तो इस तरह से ए ऑप्शन उसमें आपका सही है, ठीक है। इसके बाद हमारा 85 नंबर क्वेश्चन है, फूट डालो और राज करो की रणनीति अपनाई गई थी किनके द्वारा? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पता भी होगा, लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। देखिए अंग्रेजों ने हिंदू मुस्लिम मतभेदों का पूरा लाभ उठाया था, फूट डालो और राज करो की रणनीति अपनाई थी। और लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में ब्रिटिश सरकार ने जो है स्पष्ट रूप से मुस्लिम समर्थक और हिंदू विरोधी जो है नीति अपनाई। इस नीति के ही प्रतीक के रूप में जो है उन्नीस सौ पांच में बंगाल विभाजन किया गया और बंग भंग का उद्देश्य प्रशासन की सुविधा उत्पन्न करना जो है नहीं था। तो बंग भंग का जो उद्देश्य था प्रशासन की सुविधा जो है, प्रशासन में सुविधा जो है उत्पन्न करना नहीं था। और जैसा कि दावा भी किया गया था कि इसका दो स्पष्ट उद्देश्य थे, पहला हिंदू मुस्लिम को लड़ाना और दूसरा जो है नवजागृत बंगाल को चोट पहुंचाना। तो जो फूट डालो और राज करो की रणनीति अपनाई गई थी किन उद्देश्यों के लिए, तो स्पष्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 86, इनमें से किस गवर्नर जनरल ने सबसे पहले पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था जो है मुसलमानों को जितने उन्हें कांग्रेस के विरुद्ध करने के लिए इस्तेमाल की थी? तो लॉर्ड मिंटो, ठीक है, डी ऑप्शन सही है। देखिए नवंबर 1905 में लॉर्ड कर्जन के स्थान पर लॉर्ड मिंटो को भारत का वायसराय नियुक्त किया गया। जॉन मार्ले को भारत सचिव नियुक्त किया गया और इनके द्वारा किए गए सुधारों को मार्लो मिंटो सुधार यानी उन्नीस सौ पांच, ओ सॉरी, मार्लो मिंटो उन्नीस सौ नौ का जो सुधार है मार्लो मिंटो सुधार के नाम से जाना जाता है। इस अधिनियम के द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक मताधिकार और पृथक निर्वाचन क्षेत्र की स्थापना की गई। तो मार्लो मिंटो सुधार का जो समय है वो याद रखिएगा उन्नीस सौ नौ है। और इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 87, देख लेते हैं 87 में है, निम्नलिखित में से कौन भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय था? वो था लॉर्ड रेडिंग। देखिए भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय लॉर्ड रेडिंग जो है उन्नीस, इनका समय जो है उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ छब्बीस है। और इसके समय चौरी चौरा की जो घटना है होती है, स्वराज पार्टी का गठन और रॉलेट एक्ट जो है निरसित होता है। तो लॉर्ड रेडिंग का जो है समय में जो कार्य हुए हैं इसको इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। 88 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन जो है एक सही सुमेलित नहीं है? वो है आपका वार्नाकुलर प्रेस एक्ट का संबंध कर्जन से नहीं है।
सी ऑप्शन सही है। देखिए वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट जो है ये भारतीय भाषा समाचार पत्र अधिनियम 1878 में लॉर्ड लिटन के काल में पारित किया गया था। इस अधिनियम को मुंह बंद करने वाला अधिनियम भी कहा गया है। सरकार अवांछनीय विषयों को प्रकाशित करने के अपराध में संबंध पत्र को जो है चेतावनी दे सकती थी, उसे जमानत जो है ले सकती थी, उससे प्रेस से जमानत को जब्त भी कर सकती थी। और यदि यह अपराध पुनः किया जाता था, दोहराया जाता था, तो सरकार जो है छापखाने को, मतलब जो छापखाना था यानी प्रिंटिंग प्रेस जो था, इसको जब्त कर ले, मतलब जब्त कर सकती थी। आ, इसके बाद में देखिए जो है अर्सकिन पेरी ने इस अधिनियम को जो है विपरीतगामी और असंगत तथा भारत की भावी प्रगति के लिए घातक पग बताया। श्री एस एन बनर्जी ने इसे अवकाश से जो है वज्रपात कहा और इस अधिनियम के अधीन सोम प्रकाश, भारत मिहिर, ढाका प्रकाश, सहचर और अन्य अनेक समाचार पत्रों के विरुद्ध मामले भी दर्ज किए गए। तो अन्य तीनों विकल्प आपका सही सुमेलित है। और नेक्स्ट है 89, निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है सुमेलित नहीं है? तो देखिए वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट जो है वो कर्जन से संबंधित नहीं है, सेम क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, चलिए दो लाइन है इसको डिस्कस कर लेते हैं। वर्नाक्यूलर प्रेस, देखिए मैं बार बार इसलिए डिस्कस कर लेता हूं ताकि आप लोगों को जो है रिपीटेड चीजें आती है तो आपको जो है रिकॉल हो जाता है, रिवीजन भी हो जाता है। इस व्यू से मैं जो चीजों को जो है दोबारा भी आ, मतलब रिपीट कर देता हूं। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट जो है 1878 में लॉर्ड लिटन के काल में पारित हुआ था। इस अधिनियम को मुंह बंद करने वाला अधिनियम भी कहा गया था और इस अधिनियम के अनुसार देसी भाषा और अंग्रेजी भाषा के समाचार पत्रों में जो है भेद किया गया, जबकि अन्य दिए गए सभी विकल्प सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है नाइन्टी। देखिए ब्रिटिश भारत की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरण किसके काल में क्रियान्वित हुआ? तो देखिए लॉर्ड हार्डिंग के समय में, बी ऑप्शन सही है। वायसराय लॉर्ड हार्डिंग के समय भारत की राजधानी जो है कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित किया गया। वायसराय लॉर्ड हार्डिंग ने 1911 में जॉर्ज पंचम और महारानी मेरी को भारत बुलाया और दिल्ली में भव्य दरबार का आयोजन किया, जिसे दिल्ली दरबार के नाम से भी जानते हैं। इसी दरबार में बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया गया था और राजधानी को स्थानांतरण की घोषणा कर दी गई थी। 91 नंबर क्वेश्चन है, सही जोड़े बनाइए, दिए गए कुट जो है सही उत्तर आपको चुनने हैं। और इसमें जो है देखिए क्वेश्चन को जो है डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे चुप का सिद्धांत या हड़प नीति जो है ये लॉर्ड डलहौजी से है। बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन से है। बंगाल में दोहरा शासन का संबंध क्लाइव से है और सामाजिक सुधार का संबंध बेंटिक से है। 92 में आपको जो है सूची वन सूची आ, मतलब सूची वन सूची टू के साथ सुमेलित करना है, तो देख लेते हैं। देखिए इसमें जो है अगर आप क्वेश्चन पूरा देखना चाहते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपका सूची वन रहा और यहाँ पे आपका सूची टू रहा। ठीक है, तो वीडियो को पॉज करके अगर क्वेश्चन पूरा पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लीजिए, और मैं डायरेक्ट जो है फोकस करता हूं डिस्कशन पे। देखिए, अंग्रेजों द्वारा बंगाल के अधिग्रहण के उपरांत कंपनी के कार्यों को नियंत्रित करने के लिए रेगुलेटिंग एक्ट 1773 ब्रिटिश संसद द्वारा पारित किया गया। इसी एक्ट के तहत कंपनी के Governor को जो है बंगाल का Governor बना दिया गया। प्रथम गवर्नर जनरल के रूप में वारेन हेस्टिंग्स की नियुक्ति की गई और विकल्प में वारेन हेस्टिंग्स नहीं है तो उसका उत्तरवर्ती कॉर्नवालिस कलाक्रमानुसार उत्तर होगा। तो याद रखिएगा, अगर वारेन हेस्टिंग्स ऑप्शन में नहीं है तो आप कॉर्नवालिस का जो है चूज कर सकते हैं। और इसी प्रकार जो है 1833 का जो एक्ट है डलहौजी की नियुक्ति से है, अठारह का एक्ट मिंटो की, और 1935 का एक्ट जो है वेवेल की नियुक्ति से है। इसके बाद देखिए हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव रहा है, तो इसको डिस्कस नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अभी के लिए इतना ही। आप जो है अपना प्रतिक्रिया जरूर दीजिए, कोई भी सवाल हो, कोई भी डाउट हो, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। कोई सुझाव भी हो तो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। मैं बता दूं कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, चाहे तो आप ज्वाइन कर लीजिए। आपको पीडीएफ प्रोवाइड जो है करंट अफेयर का कराई जाती है, साथ में प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन भी जो है वहां पे आपको प्रोवाइड कराई जाती है। तो अभी के लिए इतना ही, थैंक यू. चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको पूरी अपडेट समय पे मिलता रहे।